सोयाबीन के भाव में लगातार गिरावट होने से किसानों को घाटा उठाना पड़ रहा है। सोयाबीन की खेती से किसानों को किस प्रकार घाटा उठाना पड़ रहा है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पिछले वर्ष नवंबर माह के दौरान सोयाबीन के भाव 5,500 से 5,800 रुपये प्रति क्विंटल तक थे। वहीं इस वर्ष सोयाबीन के भाव पिछले वर्ष के तुलना में 1000 रुपये प्रति क्विंटल कम है। सोयाबीन के भाव से निराश हो चुके किसानों के लिए पिछले दो तीन दिनों के दौरान अच्छी खबर आई है। आपको बता दें कि पाम oil पर लगने वाली export ड्यूटी में बदलाव किए गए हैं। पाम oil पर export ड्यूटी को बढ़ाकर 27.5 परसेंट कर दिया गया है। यह फैसला इसीलिए लिया गया है ताकि किसानों को सोयाबीन की सही कीमत मिल सके। आपको बता दें कि इस वक्त सोयाबीन की MSP चार हजार आठ सौ बानवे रुपये है। इसी बीच महाराष्ट्र सरकार को केंद्र से MSP पर सोयाबीन खरीदने की अनुमति भी दे दी। सोयाबीन के भाव में पिछले तीन दिनों के दौरान उछाल आया। पिछले तीन दिनों के दौरान सोयाबीन के भाव में 200 से 300 रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी दर्ज की गई। हालांकि इसके बावजूद सोयाबीन के भाव लागत की तुलना में बहुत कम बताई जा रहे हैं। यही कारण है कि किस सोयाबीन को बेचने से बच रहे हैं। मंडियों में भी सोयाबीन की आवक सामान्य बनी हुई है। दीपावली का त्योहार बीतने के पश्चात सोया तेल में मजबूती आने लगी थी, जो लगातार बनी हुई। पिछले पंद्रह दिनों के दौरान सोयाबीन के तेल में तेजी रही। हालांकि इस दौरान सोयाबीन के भाव कम बन रहे। इसी दौरान डीओसी के निर्यात में बढ़ोतरी हुई है, जिसके कारण सोयाबीन प्लांटों ने सोयाबीन खरीदी के भाव में बढ़ोतरी। वहीं दूसरी ओर केंद्र सरकार द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन खरीदी के दौरान नियमों में डील देने से भी सोयाबीन के भाव में उछाल आए। गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने हल्की नमी युक्त अर्थात 15 परसेंट की नमी वाला सोयाबीन भी समर्थन मूल्य पर खरीदी करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। कृषि जानकारों एवं सोयाबीन का कारोबार करने वाले व्यापारी बताते हैं कि सोयाबीन के प्लांटों के भाव में अब उछाल आने लगा है। जानकारों की माने तो त्योहारों के बाद अब शादियों का सीजन शुरू होने वाला है, जिसके कारण सोया तेल की खपत बढ़ेगी। वहीं विदेशों में सोया डॉग की मांग निकलने से सोयाबीन के भाव में आप निश्चित रूप से उछाल आना तय है। हालांकि बीच बीच में यदि आवक बढ़ने के कारण हल्की मंदी आती है तो यह स्थायी नहीं रहेगी। लगातार कमी को देखकर किसान बिल्कुल ना घबरा। आने वाले समय में सोयाबीन के भाव में तेजी देखने को मिल सकती है। सोयाबीन के वर्तमान mandi bhav चार हजार रुपये से लेकर चार हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल तक बने हुए हैं। वहीं सोया प्लांट भाव 4200 से 4500 रुपये प्रति क्विंटल तक है। व्यापार जानकारों का कहना है कि सोयाबीन के भाव में आने वाले समय के दौरान तेजी आने की संभावना। यह तेजी आना शुरू हो चुकी है। नवंबर माह के अंतिम सप्ताह तक सोयाबीन के भाव स्थिर अर्थात वर्तमान के भाव ही बने रहने की संभावना। माना जा रहा है कि यदि सोयाबीन की न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदी तेज हो जाती है तो नवंबर माह के दौरान ही सोयाबीन के भाव पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच जाएंगे। Bureau report, Market Times TV.